हेलो फ्रेंड्स, आज हम लेकर आए हैं ये मोती का सुंदर सा हार जो स्पेशली हमारे घर के भगवान जी के लिए है। आप इन्हें Ganpati जी या लक्ष्मी जी किसे भी पहना सकते हैं। ये बहुत ही सुंदर लगेगा। आप अपने मूर्ति के हिसाब से इसे एडजस्ट कर सकते हैं, बड़ा या छोटा। सो आइए देखिए हमने क्या क्या मटेरियल यूज़ किया है। हमने यहाँ पे लिया है मोती, पेंडेंट, ये हमने ब्रैकेट्स लिए हैं, कॉर्नर लिया है और हमने लिया है सुई और धागा। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर कर बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिए, जिससे आपको मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेंगी। सो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो मैंने एक छोटा मोती लिया है और उसको इस तरह से वायर में डाल के हमने एक नॉट बनाई है। हमें ये नॉट एकदम टाइट बनानी है। इस तरह से हम एक नॉट बनाएंगे और हमें इसे थोड़ा सा छोड़ के कट करना है जो एक्स्ट्रा वायर है। अब हमें कॉर्नर लेना है और कॉर्नर का जो लास्ट होल है उसमें हमें सुई को इस तरह से डालना है और जो हमने मोती का जो नॉट बांधा है वो इस तरह से अटक जाएगा, जिससे हमारा जो धागा है वो सेफ रहेगा। अब हमें तीन मोती लेने हैं, हमें इस तरह से डालना है। आप चाहें तो तीन वायर का भी हार बना सकते हैं। अब हमें ब्रैकेट लेना है और ब्रैकेट का जो लास्ट होल है उसमें इस तरह से हमें डालना है। ये ब्रैकेट में तीन होल्स हैं और अब वापस से हम तीन मोती लेंगे और वापस से हम ब्रैकेट लेंगे। ये ब्रैकेट में जो डायमंड्स हैं वो ग्रीन कलर के हैं, इस तरह से। और हमने यहाँ पे चार मोती लिए हैं। अब हम ये पेंडेंट लेंगे और पेंडेंट का जो टॉप होल है उसमें इस तरह से हम वायर को डालेंगे। ये हमारी पहली रो रहेगी, इसलिए हम टॉप मोस्ट जो पेंडेंट का होल है उसमें धागा डालेंगे। अब हमें वैसे ही दूसरी रो कंप्लीट करनी है। ये हमारी दूसरी रो हो गई है। अब हम जो हमारा कॉर्नर है उसके लास्ट होल में हम इस तरह से वायर डालेंगे।
और उसे के पास में जो होल है हम उसमें से सुई को बाहर निकालेंगे ताकि हम हमारी दूसरी रो बना सकें। हम तीन वायर का इसलिए नहीं बना रहे हैं क्योंकि ये छोटा सा हार है। अगर बड़ा हार होता तो हम तीन वायर का बनाते। अब हमें वही प्रोसेस फॉलो करनी है, तीन मोती ब्रैकेट तीन मोती। अब यहाँ पे हमने लास्ट में पांच मोती यूज़ किए हैं, फिर हमने पेंडेंट में किया है, वैसे ही हमें रो रिपीट करनी है। सो सेकेंड और थर्ड रो में सिर्फ नीचे के मोती एक एक बढ़ेंगे, बाकी सारी प्रोसेस सेम रहेगी। सो इस तरह से हम दूसरा जो लाइन है वो कंप्लीट करेंगे। ये हमारी दूसरी लाइन कंप्लीट हो गई है और हम वैसे ही प्रोसेस फॉलो करके हमारी थर्ड रो कंप्लीट करेंगे और नीचे सात मोती ऐड करेंगे और वैसे ही सात मोती तीन और तीन करके हम ये हार कंप्लीट करेंगे। सो ये हार हमारा कंप्लीट हो चुका है। हम जो एक्स्ट्रा वायर है उसे इस तरह से नॉट बांधेंगे ताकि हमारा हार जो है वो सिक्योर रहे और कहीं भी वायर लूज़ ना रहे। सो हम अच्छे से नॉट बांधेंगे और जो एक्स्ट्रा वायर है हम उसे कट करेंगे। आप चाहें तो पीछे धागा लगा सकते हैं या चेन लगा सकते हैं और हाइट के अकॉर्डिंग आप इसे हार को सेट कर सकते हैं। सो ये हार हमारा रेडी है। अगर आपको मेरा हार पसंद आए तो please like, share and subscribe my channel. Thank you so much.